Rinku Singh, ये नाम इस वक्त दुनिया भर में छाया हुआ है। IPL 2023 के तेरहवें मैच में Rinku Singh ने ऐसा चमत्कार किया जो कि Cricket में पहली बार देखने को मिला। आखिरी ओवर में कोलकाता को जीत के लिए उनतीस रन चाहिए थे और Rinku Singh ने लगातार पाँच छक्के लगाकर टीम को जीत दिला दी। Rinku Singh ने 21 गेंदों में नाबाद 48 रन बनाकर अपनी टीम को हारा हुआ मैच जिता दिया। Rinku Singh ने IPL 2023 में अपने बल्ले से आग लगा दी। बाएँ हाथ के इस बल्लेबाज ने गुजरात टाइटंस के खिलाफ कमाल की पारी खेलकर कोलकाता को आखिरी गेंद पर जीत दिलाई। आखिरी ओवर में केकेआर को उनतीस रनों की दरकार थी और Rinku Singh ने लगातार पाँच छक्के लगाकर अपनी टीम को जीत तय कर दी। इस चमत्कारी पारी के बाद Rinku Singh का नाम दुनिया भर में गूंज रहा है और कोलकाता नाइट राइडर्स ने इस खिलाड़ी का खास सम्मान भी किया है। दरअसल Rinku Singh को केकेआर ने खास मोमेंटो भेंट किया। दरअसल कोलकाता नाइट राइडर्स ने जीत के बाद ड्रेसिंग रूम में Rinku Singh की जमकर तारीफ की, उनकी पारी को सलाम किया। कोच चंद्रकांत पंडित ने बताया कि उन्होंने अपने करियर में बतौर कोच और खिलाड़ी तीसरी ही बार ऐसी पारी देखी है। Rinku Singh ने इस सीजन में लगातार दो मैच जिताए हैं। सत्रहवें ओवर में गुजरात जॉइंट्स के कार्यवाहक कप्तान राशिद खान ने हैट्रिक लेकर मैच को गुजरात के पाले में कर दिया था, लेकिन Rinku Singh ने मैच की आखिरी पाँच गेंदों पर यश दयाल के खिलाफ पाँच छक्के जड़कर कोलकाता को तीन विकेट से अविश्वसनीय जीत दिला दी। दरअसल Rinku Singh 21 गेंद में 48 रन बनाकर नाबाद रहे। उन्होंने इस पारी के दौरान एक चौका और पाँच छक्के जड़े। बीसवें ओवर की पहली गेंद पर उमेश यादव ने एक रन लेकर स्ट्राइक Rinku Singh को दे दी। अब यहाँ से खेल शुरू हो गया। दरअसल Rinku Singh ने इसके बाद यश दयाल की गेंदों की बखियाँ उखेड़ दी। उन्होंने long off, backward square leg, long on, long off और लॉन्ग ऑन की दिशा में लगातार पाँच छक्के जड़कर अपनी टीम को जीत दिला दी। गुजरात जायंट्स की तरफ से पारी का आखिरी ओवर फेंकने की जिम्मेदारी यश दयाल को सौंपी गई, जिन्होंने पहली गेंद पर सिर्फ एक ही रन दिया जब उमेश यादव ने गेंद को लॉन्ग ऑन की तरफ दौड़ाकर रन पूरा कर लिया। इसके बाद स्ट्राइक पर आए Rinku Singh और कोलकाता को यहां से जीत हासिल करने के लिए प्रेरक गेंद पर छक्का लगाना जरूरी था। हर एक गेंद पर छक्का लगाना जरूरी था। Rinku Singh ने ओवर की दूसरी गेंद को लॉन्ग ऑफ पर छक्के के लिए मार दिया। इसके बाद तीसरी गेंद को रिंकू ने डीप बैकवर्ड स्क्वायर लेग पर छक्के के लिए पहुँचा दिया। अब आखिरी तीन गेंदों पर केकेआर को जीत के लिए 16 रनों की दरकार थी। रिंकू ने चौथी गेंद को लॉन्ग ऑफ पर मारते हुए उसे बाउंड्री के बाहर पहुँचा दिया।
आखिरी दो गेंदों पर कोलकाता की टीम को जीत के लिए 10 रनों की जरूरत थी। रिंकू ने पांचवी गेंद को लॉन्ग ऑन पर छक्का लगाने के साथ मैच को पूरी तरीके से केकेआर की तरफ मोड़ दिया। आखिरी गेंद पर रिंकू ने स्ट्रेट की तरफ छक्का लगाने के साथ ही टीम को मुकाबले में रोमांचक तीन विकेट से जीत दिलाने में अहम भूमिका अदा कर दी। इस मैच में रिंकू ने 21 गेंदों में एक चौका और छह छक्कों की मदद से 48 रनों की नाबाद पारी खेली। आईपीएल के पिछले सीजन में चोटिल होने की वजह से नहीं खेलने वाले Rinku Singh ने इस सीजन में अब तक अपने प्रदर्शन से सभी को काफी प्रभावित किया है, जिसमें उन्होंने रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के खिलाफ पिछले मुकाबले में भी अहम समय पर 33 गेंदों पर 46 रनों की महत्वपूर्ण पारी खेली थी। और अब कल के मुकाबले में एक अविश्वसनीय पारी खेलकर रिंकू ने केकेआर की जीत के साथ अपने नाम को भी दुनिया में बता दिया है कि ये खिलाड़ी है जिसका नाम Rinku Singh है और जो टीम इंडिया में आने के लिए बहुत ही बेसब्री से इंतजार कर रहा है। हालांकि अब रिंकू लगातार दो पारियां तो बेहतर कर गए हैं, अब इस सीजन और पूरी तरीके से Rinku Singh पर अब केकेआर की तरफ से भी और सभी लोगों की निगाहें रहेंगी कि आने वाले मैचेस में भी अगर बेहतरीन परफॉर्म करते हैं तो निश्चित तौर पर टीम इंडिया के दरवाजे भी Rinku Singh के लिए खुलते हुए नजर आ सकते हैं। फिलहाल Sports से जुड़ी अपडेट लेकर मैं अब्दुल नबी हसन आपके बीच हाजिर होता हूं, ऐसे ही हाजिर होता रहूंगा। फिलहाल अगर आप हमारे सोशल प्लेटफॉर्म पर नए हैं तो अभी जाकर लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए। बहुत धन्यवाद।